तो दोस्तों अगर आपने भी बिहार टीचर के लिए फॉर्म को अप्लाई किया है तो लीजिए यहां पर इसके एग्जाम को लेकर इसके एडमिट कार्ड को भी रिलीज कर दिया गया है। तो जल्दी से अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर लीजिए। अगर आपको भी डाउनलोड करने में कोई समस्या आ रही है, आज के इस वीडियो में हम आपको स्टेप बाय स्टेप बताएंगे किस तरीके से आप अपने बिहार टीचर एग्जाम्स के एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। साथ में जिन कैंडिडेट का एडमिट कार्ड नहीं शो कर रहा है, आखिरकार उन कैंडिडेट को क्या करना चाहिए, चलिए वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए। अगर आपको जानकारी अच्छी लगे जल्दी से वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार दोस्तों, मैं Ravi सिंह और आप देख रहे हैं टॉक with Ravi YouTube channel. चलिए आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों अगर आपने भी बिहार टीचर के लिए फॉर्म को अप्लाई किया है तो यहां पर आपको बता दें कि आपका एडमिट कार्ड जो है एग्जाम का वो यहां पर रिलीज कर दिया गया है। तो आप अपने एडमिट कार्ड को जल्दी से डाउनलोड कर लीजिए। कैसे डाउनलोड करना है चलिए हम आपको स्टेप बाय स्टेप यहां पर बता देते हैं। तो सबसे पहले आपको गूगल पर आ जाना है और यहां पर आपको सर्च करना है ऑनलाइन, जैसा मैं आपको बता रहा हूं आपको वैसा ही सर्च करना है, online B P S C, online BPSC. जैसे आप यहां पर सर्च करेंगे गूगल पर आकर तो आपको यहां पर पहला इंटरफेस देखने के लिए मिलेगा, जहां लिखा मिलेगा आपको bpsc ऑनलाइन एप्लीकेशन। तो जो आपको ये पहला यहां पर इंटरफेस देखने के लिए मिल रहा है वेबसाइट, आपको इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। देखिए जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आप यहां पर बिहार की जो ऑफिशियल वेबसाइट है यहां पर आ जाएंगे। अब देखिए यहां पर आने के बाद आप देखेंगे कि आपको लॉगिन का एक सेक्शन देखने के लिए मिल रहा है यहां पर, जहां पर आपको देखने को मिलेगा कि यहां पर आपको अपना यूजर नेम फिल करना है। जो आपने रजिस्ट्रेशन किया था वहां पर आपको यूजर नेम मिला होगा आपका बिहार टीचर का फॉर्म अप्लाई करने के टाइम पर, और वहां पर आपको एक पासवर्ड मिला होगा, उसे आपने यहां फिल करना है। उसके बाद जो आपका ये कैप्चा दिया जा रहा है इसे आपने यहां पर फिल करना है और नीचे जो आपको यहां पर लॉगिन का ये ऑप्शन मिल रहा है सब कुछ फिल करके आपको यहां पर लॉगिन के ऊपर क्लिक कर देना है। तो चलिए दोस्तों यहां पर हम सब डिटेल्स को फिल कर लेते हैं और फिल करने के बाद लॉगिन पर क्लिक कर लेते हैं। अब देखिए जैसे आप लॉगिन करेंगे तो आपका प्रोफाइल जो है वो देखने के लिए मिलेगा। जो आपका डिटेल्स आपने बिहार टीचर के फॉर्म को अप्लाई करने में भरा होगा वो सब कुछ स्टेटस वगैरह आपको यहां देखने के लिए मिलेगा। अब यहां पर आपको करना क्या है कि आपको राइट साइड में आना है और यहां पर आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा एडमिट कार्ड का। ये सेक्शन आप यहां पर देख पा रहे हैं, एडमिट कार्ड का सेक्शन है और यहां से आप अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड करेंगे। उसके अंदर आप देखेंगे कि आपको अपलोड फोटो का एक सेक्शन देखने के लिए मिल रहा है, यानी कि आप अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड करने से पहले वहां पर आपको अपना लेटेस्ट का फोटो अपलोड करना है। तो देखिए जो अपलोड फोटो लिखा है हम इसके ऊपर क्लिक कर देते हैं। जैसे देखिए हमने इसके ऊपर क्लिक किया तो हम इस प्रकार के पेज पर आ जाएंगे, जहां पर देखिए हमें कुछ कंडीशंस कहा गया है फोटो को अपलोड करने के लिए। सबसे पहले देखिए कहा गया है कि जो आपका फोटो है ensure that the dimension of the scanned image is not more than, यानी कि आपका स्कैन इमेज होना चाहिए और जिसका लेंथ और विड्थ जो होगा वो आपका 250 इंटू 250 का होना चाहिए और फोटो जो है वो आपका 25 केजी यानी कि 25 केवी से ज्यादा का नहीं होना चाहिए इन जेपीजी फॉर्मेट। तो जेपीजी फॉर्मेट में 25 केवी से ज्यादा फोटो आपका नहीं होना चाहिए, जो डायमेंशन है वो आपका 250 इंटू 250 का भी होना चाहिए। अब देखिए फोटो अपलोड करने के लिए आपको करना क्या है कि आपको यहां पर आना है और यहां पर आने के बाद आपको जो अपलोड पासपोर्ट फोटो लिखा मिल रहा है इसके ऊपर क्लिक कर देना है।
जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो जहां पर आपका फोटो है उस सेक्शन पर क्लिक करके आपको उस फोटो को यहां पर सिलेक्ट कर लेना है कुछ इस प्रकार से। जैसे ही आपका यहां पर फोटो सिलेक्ट हो जाएगा तो आपको इस प्रकार का फोटो दिखेगा। यहां पर देखिए जैसे ही आपका फोटो यहां पर अपलोड हो जाएगा तो आपको इस प्रकार का अपना फोटो दिखना शुरू हो जाएगा। उसके बाद एक चीज का आपको ख्याल और रखना है कि यहां पर ऊपर आपको टाइमिंग देखने के लिए मिलेगा, तो इस टाइमिंग के अंदर ही आपको ये सारा प्रोसेस डन कर लेना है। उसके बाद जैसे ही आपका सब कुछ हो जाएगा आपको यहां आना है और यहां पर आने के बाद आपको नीचे की तरफ सबमिट इमेज का एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा। आपको सिंपली सबमिट इमेज के इस ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपको इस प्रकार का एक इंटरफेस देखने के लिए मिलेगा जहां पर कहा जा रहा है कि आपने सारी चीजें जो है वो करेक्शन फिल की है और आप सबमिशन को एक्सेप्ट करा रहे हैं। तो यहां पर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, यस और नो का। तो आप क्या करते हैं कि आपका सब कुछ डन है, सही से एकदम फोटो आपने अपलोड किया, तो आप यहां पर यस के ऊपर क्लिक कर देंगे, जो आपका यस का ये ऑप्शन है। तो देखिए जैसे आप यस के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे उसके बाद देख सकते हैं कि आपका यहां पर देखने को मिल रहा है image submitted successful, go back to your dashboard and download your admit card. तो आपने फोटो अपना सक्सेसफुल सबमिट कर दिया है। अब आप कह रहे हैं कि यहां पर आपको वापस जाना है और अपने डैशबोर्ड से अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर लेना है। तो अब ऐसे में आपको करना क्या है कि आपको यहां पर बैक के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो जैसे आप बैक के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो देखिए यहां पर अभी आपका एडमिट कार्ड का ऑप्शन तो शो नहीं कर रहा है, तो इसके लिए आप एक काम कर सकते हैं, okay and examination admit card, okay. तो इसके लिए अब आप दोस्तों क्या करेंगे कि आपको वापस से एक बार इसे लॉगिन करना पड़ेगा। तो यहां पर लॉग आउट का आपको ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है। तो जो आपको ये लॉग आउट का ऑप्शन मिल रहा है इसे लॉग आउट कीजिए और दोबारा से यहां पर आकर आपको यहां पर लॉगिन करना है। चलिए हम यहां पर एक बार इसे लॉग आउट कर लेते हैं। लॉग आउट करके वापस से यहां पर आते हैं। यहां पर आने के बाद जो वापस से हमें यहां पर लॉगिन करना पड़ेगा। देखिए जैसे आप यहां पर वापस से लॉगिन करेंगे तो देखिए अभी यहां पर आकर राइट साइड में आप देखेंगे तो अभी जो अपलोड फोटो का सेक्शन था वो यहां से हट चुका है और अभी देखिए ऑप्शन आ चुका है एडमिट कार्ड के सेक्शन के अंदर return admit card download now. तो आपको सिंपली क्या करना है कि इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। चलिए हम इसके ऊपर क्लिक कर लेते हैं। जैसे देखिए हमने इसके ऊपर क्लिक किया तो देखिए जो हमारा एडमिट कार्ड वो देखिए यहाँ पर डाउनलोड होकर आ चुका है। कब हमारा एग्जाम होगा, क्या सब कुछ होगा, वो देखिए सब कुछ हमें दिखा रहा है। तो देखिए अब हम इसके लिए क्या करते हैं, एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए कि यहां पर नीचे आने पर हमें एक टिक मार्का का एक ऑप्शन देखने के लिए ये मिल रहा है। तो हम सबसे पहले इसी के ऊपर टिक कर देंगे। जैसे देखिए हमने टिक किया, ये सब कुछ आपको पढ़ लेना पड़ेगा आराम से। और ऊपर आप देख सकते हैं कि आपको आपका नाम वगैरह सब कुछ देखने के लिए मिल जाएगा। अब आपको नीचे आना है और जो ये कैप्चा दिया गया है इस प्रकार का कैप्चा जो है वो आपने यहाँ पर फिल कर देना। चलिए जो कैप्चा है उसे हम यहाँ पर फिल कर देते हैं। ओके, तो जो देखिए कैप्चा है उसे यहाँ पर हम फिल करते हैं। अगर आपको नहीं समझ में आ रहा तो आप अपने मोबाइल फोन से कर रहे हैं तो आप इसको डेस्कटॉप साइट में कन्वर्ट कर लीजिएगा, उसके बाद कीजिएगा। तो देखिए इसे हम यहां से कर लेते हैं। Okay, B six, okay B six हो गया यहां पर हमारा। उसके बाद V O T, okay V O और टी कैपिटल में, ये जैसे आप यहां पर फिल करेंगे उसके बाद आपको डाउनलोड एडमिट कार्ड का ये ऑप्शन है, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि जो आपका एडमिट कार्ड है वो देखिए यहां पर आपका डाउनलोड होकर आ चुका है। तो आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड होकर आ चुका है, इसे आप आसानी से प्रिंट करा के रख सकते हैं। बाकी डिटेल्स आप यहां से नीचे पढ़ सकते हैं। इसकी एक प्रति आपको साथ में रखनी है जो आपको अपने एग्जाम हॉल सेंटर में लेकर जानी है, और दूसरी जो प्रति है वो आपको अपने पास सुरक्षित रखनी है।
उम्मीद है दोस्तों कि आपको जानकारी अच्छे से समझ में आई होगी। अगर आपको पता चल गया कि एडमिट कार्ड किस तरीके से डाउनलोड करना है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ में चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। जिन दोस्तों का एडमिट कार्ड नहीं आया है उनके लिए हमारा नेक्स्ट वीडियो यहां पर आने वाला है, जहां पर डिटेल से हम आपको समझा देंगे पूरा का पूरा किस तरीके से आपका अगर एडमिट कार्ड नहीं आया है तो आपको इसके लिए क्या करना पड़ेगा। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ में नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आपका एडमिट कार्ड नहीं आया है तो जल्दी से हमें कमेंट करके जरूर बता दीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।